हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? चलिए आज फिर मैं आपके लिए एक ऐसी तीखी, चटपटी और बहुत ही स्वादिष्ट सी रेसिपी लेके आई हूँ। और ये शायद आपने अभी तक नहीं बनाई होगी। अब आप इसको एक बार अगर देख लेंगे ना तो हंड्रेड एंड वन परसेंट आप इसे बना कर ही रहेंगे। आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं, बस इसे बनाने का तरीका थोड़ा सा अलग है। बाकी सारा सेम है जो हम और रेसिपीज़ में बनाते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें अलग है जिसे आपको इस तरीके से करना है जैसे कि मैंने किया है। और ये बहुत ही टेस्टी बनता है, इसे आप स्टोर करके रखिए। गर्मियों में इस तरह की रेसिपी सभी के घर में होनी भी चाहिए, ताकि हमें फटाफट से अगर कुछ सर्व करना हो तो इसके साथ सर्व कर दे। तो चलिए फ्रेंड्स, इस रेसिपी को बनाने के लिए TRIKUT VAISHNAVI KITCHEN में। Hello friends, welcome back to my channel TRIKUT VAISHNAVI KITCHEN. तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मुझे चाहिए कुछ प्याज। तो मैंने यहाँ छोटे साइज़ के प्याज लिए हैं, आप चाहें तो बड़े साइज़ के ले सकते हैं। और उसके बाद में हम इस प्याज को लंबा लंबा कट करेंगे। इसके अलावा मैंने और प्याज को अलग से कट कर करके रख लिया है ऑलरेडी। सिर्फ आपको बताना है कि इसको बनाने का तरीका क्या है, इसके लिए मैंने यहाँ पर कुछ ही प्याज लिए हैं। तो आपको सबसे पहले इसको इस तरह से कट करना है, लंबा लंबा, ज़्यादा बारीक नहीं कट करना, ठीक ठाक ही कट करना है जैसे कि मैंने किया है। और इसके बाद में आपको इसके साथ दो तीन चीज़ें और भी लेनी है, बाकी तो सभी सेम है लेकिन कुछ चीज़ें सेम नहीं है, है ना। तो इस तरह से मैंने सभी प्याज को लंबा कट किया है। बस आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, इसको कट करने के बाद में आपको इसको थोड़ा सा या तो आप धूप में सुखा दीजिए या धूप में नहीं, आपके पास धूप की आ, कोई प्रॉब्लम हो तो आप इसे पंखे में भी सुखा सकते हैं। तो इस तरह से पहले आप इसके नीचे कोई सूती कपड़ा बिछा दीजिए प्लेट में, या फिर डायरेक्ट प्लेट को इस तरह से रख दीजिए। तो मैं इसको कपड़े के अंदर सुखा रही हूँ। यहाँ पर मैंने एक सूती कपड़ा लिया है जिसके अंदर मैंने इसको इस तरह से हाथों से मैश करते हुए, ताकि इसकी प्याज की एक एक कली जो है खिल जानी चाहिए। तो इस तरह से करके मैंने इसको डाल दिया है। बाकी के प्याज मैंने पहले से तैयार करके रखे हुए हैं, सिर्फ आपको वीडियो बताने के लिए इसको सुखाने रख दिया है। अब ये जब तक सूखती है तब तक हम यहाँ पर लेंगे एक कच्चा आम, है ना। तो ये कच्ची वाली है, इसमें हम ऊपर का छिलका हटा देंगे इसका। तो सबसे पहले आप इसे अच्छे से वॉश कर लीजिए, वॉश करके इसका ऊपर का छिलका हटा दीजिए, पोंछ करके इसको, इसका छिलका हटाना है। और इसका छिलका हटाने के बाद में हम इसको कद्दूकस करेंगे। ऐसे लंबे लंबे स्लाइसेस में इसको नहीं कट करेंगे, इसे हम कद्दूकस कर लेंगे जिससे कि इसकी बारीक बारीक स्लाइसेस बन सके। फ्रेंड्स, आज की रेसिपी बहुत ही यूनिक है, बहुत ही अलग है। तो इस रेसिपी को बनाना मुझे नहीं लगता कि बहुत कठिन है और आप सभी इसे बनाना चाहेंगे। घर में ये सारे सामान अवेलेबल है जो मैं आपको इस रेसिपी में बता रही हूँ। आपने आ, कैरी का अचार बनाया होगा, कैर का अचार बनाया होगा, हरी मिर्च का, लाल मिर्च का, सबका अचार बनाया होगा, लेकिन आपने कभी प्याज का अचार नहीं बनाया होगा। तो आज की इस रेसिपी में हम बनाने जा रहे हैं प्याज और हरी मिर्च का अचार। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर प्याज को सुखा दिया जैसे आपको बताया है और यहाँ एक कच्चा आम लिया है और उसको उसको मैंने इस तरह से कद्दूकस कर लिया है। आपको भी इसी तरह से इसे कद्दूकस करना है। अब मैंने यहाँ पर कुछ हरी मिर्च ली है जिसके डंठल हम हटा देंगे और उसको लंबे स्लाइसेस के रूप में कट करेंगे। अंदर का बीज भी आप चाहें तो हटा सकते हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने इसको कट किया है। इसी तरह से आपको भी इसको कट कर लेना है। और सब, सभी हरी मिर्च को हम इसी तरह से कट कर लेंगे। आप इसे आ, इसी तरह से कट कर लीजिए या फिर थोड़ा सा और बड़े साइज़ में भी आप इसे कट कर सकते हैं। ये आपकी चॉइस के ऊपर है कि आप इसे कितना छोटा कितना बड़ा काटना चाहते हैं। बाकी आप इसको मीडियम साइज़ में ही कट करेंगे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ सभी हरी मिर्च को इसी तरह से कट कर लिया। इसके अंदर के जो बीज थे ना वो हम निकाल देंगे क्योंकि बीज हमें इसमें नहीं डालने हैं और अगर आपको पसंद है तो आप डाल सकते हैं, बाकी बीज का यूज़ हम इसमें नहीं करेंगे, है ना। तो इसी तरह से आपको सभी हरी मिर्च को कट करके रखना है। अभी मैं कम क्वांटिटी में इसको बना रही हूँ ताकि मैं सिर्फ आपको जल्द से जल्द इसको बना करके दिखा सकूँ। बाकी के मैंने बना करके रख दिया है अचार, जिसे मैं आपको बता दूँगी। अब इसे भी हमें सुखाना है क्योंकि इसके अंदर भी मॉइस्चर है, वो भी निकल जाना चाहिए। अब जब तक ये दोनों सूखते हैं मिर्च और ये, तब तक हम इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो चम्मच सौंफ लिए हैं, एक चम्मच मैंने इसके अंदर ले लिया है राई और थोड़ा सा जीरा। तो दो चम्मच राई, दो चम्मच सौंफ, दो चम्मच जीरा और यहाँ पर लौंग और काली मिर्च का भी मैंने यूज़ किया है। चार से पाँच काली मिर्च है और लौंग है। जीरे का भी हमने यूज़ कर लिया है। पीली राई का यूज़ करना है, दो बड़े चम्मच पीली राई के हमें इसमें लेने हैं। जो खाने वाली चम्मच होती है उसमें बड़ा वाला स्पून लेना है और इन सभी को हमें हल्का रोस्ट कर लेना है। तो इसमें से जैसे खुशबू आने लगे और ये चटकने लग जाएगी राई, तो आप समझ जाइएगा कि इसमें जो है ये अच्छे से रोस्ट हो गया है। इसमें एक चम्मच अजवाइन का भी डाल दीजिए, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, हाजमा भी ठीक रहेगा आपका। इस तरह से आप इसे बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने इसको इस तरह से किया है। इसमें हल्की सी मैंने दाना मेथी भी डाल दी है रोस्ट करने में और उसके बाद में हम इसको ग्राइंड कर लेंगे क्योंकि पूरी तरह से रोस्ट हो चुका है। ग्राइंड करने में हमने यहाँ पर लाल मिर्च का भी यूज़ किया है, तो दो चम्मच मैंने लाल मिर्च इसमें ऐड कर दी है। साथ ही में एक चम्मच मैंने हल्दी पाउडर इसमें ऐड कर दिया है। नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार और साथ ही में इसमें मैंने डाल दिया है हरा धनिया। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच हरे धनिया का यूज़ किया है। अब इसमें एक चम्मच हम डाल देंगे अमचूर पाउडर। आप इसमें अमचूर पाउडर अगर नहीं डालना चाहते हैं तो लेमन जूस का यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही में गरम मसाला और मैंने थोड़ी सी हींग इसमें डाल दी है, चौथाई चम्मच हींग की समझ लीजिए आप।
इसे ग्राइंड कर लेंगे दरदरा हम। दरदरा ग्राइंड करने के बाद में कुछ इस तरह का इसका पाउडर बन जाएगा और इसे हम निकालेंगे एक बर्तन के अंदर। तो हमें थोड़ा ही निकालना है, मैंने ज़्यादा क्वांटिटी में इसको बनाया है क्योंकि अचार कम है। अब मैंने यहाँ सरसों का तेल गरम करके ठंडा कर रखा है। उसके बाद में मैंने यह मसाला लिया है, उसके अंदर मैंने डाल दिए हैं प्याज जिसे हमने सुखाने के लिए रखे थे। हल्के ये ड्राई हो चुके हैं, इसके अंदर का मॉइस्चर कम हो चुका है। अब इसके बाद में हमें इसके अंदर ये मसाला और ऊपर से डाल देते हैं और एक बार इसको मिक्स कर देते हैं। तो इसको जब हम मिक्स कर देंगे उससे पता चल जाएगा कि कितनी क्वांटिटी में हमें मसाला लेना है। तो मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ पर मैंने तीन चम्मच इस मसाले के लिए है। अब ये जो हमने ग्राइंड करके रखा था, ये कद्दूकस करके जो रखा था हमने कच्चा मैंगो, उसे भी हम इसके अंदर ही डाल देंगे और इसे भी हम एक बार मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर इसको भी हम मिक्स कर देते हैं। टोटल मसाले की क्वांटिटी मैं आपको एक बार फिर से बता दूँगी कि मैंने यहाँ पर तीन चम्मच, क्योंकि मैंने कम क्वांटिटी में अचार बनाया है तो तीन चम्मच जो मैंने इसमें मसाले के लिए बहुत ही आराम से इसमें हो जाएगा, बहुत अच्छे से हो जाएगा क्योंकि कम बना रहे हैं इसलिए मसाला भी हम कम ही यूज़ में लेंगे। मैंने ये मसाला जो बनाया है आधा किलो प्याज के अकॉर्डिंग बनाया है। अगर आप आधा किलो प्याज इसमें लेते हैं तो ये बहुत ही आराम से मसाला ठीक रहेगा, तो इसमें कुछ भी मसाला नहीं बचेगा। अब ये दोनों हमने मिक्स कर दिए हैं, इसके अंदर एक बार डाल देते हैं तेल। तो यहाँ पर जो तेल मैंने गरम करके ठंडा करके रखा था उसे हम इसके अंदर डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर दो बड़े चम्मच ऑयल के लिए हैं, इसे भी एक बार मिक्स कर देते हैं। इसके बाद में हम इसमें डालेंगे जो हरी मिर्च को हमने ड्राई होने के लिए रखा है ना, उसे भी हम इसके अंदर फिर ऐड करेंगे। तो एक बार हम इस सभी को मिक्स कर लेते हैं, अच्छे से मसाला भी मिल जाएगा। और आप चाहे तो इसे प्याज के साथ ही हरी मिर्च को भी ऐड कर सकते हैं, पर मैं इसको बाद में ऐड कर रही हूँ क्योंकि मैंने इसको कट करके जब सुखाया था तो इसका मॉइस्चर ख़त्म नहीं हुआ था, इसलिए मैंने इसको थोड़ी सी देर और रखा है। अब ये सब अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। यहाँ पर जो हमने हरी मिर्च को कट करके रखा था, सुखाया था, पंखे में ही सुखाया है मैंने इसको, इसलिए थोड़ा समय लग गया। अब इसके बाद में इसको भी हम इस अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप इस अचार को स्टोर करके रख सकते हैं और अगर इसको साल भर चलाना है तो इसके अंदर अचार के अंदर तेल की मात्रा इतनी होनी चाहिए कि पूरा अचार डूब जाना चाहिए। तो ये साल भर तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं, किसी को पता ही नहीं चलेगा इसके अंदर प्याज का अचार आपने कुछ इस तरह का बनाया है। बहुत ही टेस्टी लगेगा। झटपट कुछ भी अगर आपने बनाया है, पूड़ी है, पराठा है, उसके साथ इसको सर्व करिए फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी लगेगा। मैं कह सकती हूँ कि आपको ये बहुत पसंद आएगा क्योंकि इस तरह का अचार आज तक आपने शायद नहीं बनाया होगा, लेकिन एक बार मेरे कहने से आप इसे बना करके देखिए। अब इसे हम एक कांच के कंटेनर में भर के रखेंगे। तो इसको हम डाल देते हैं एक कांच के कंटेनर में जिसके अंदर हम कैप लगा सकें, या किसी आप कांच की बॉटल के अंदर इसको रखिए जिससे कि ये सेफ़ रहे, है ना? तो मैं इसको इसके अंदर कंटेनर के अंदर डाल रही हूँ और उसके बाद में हम इसको कवर करके भी रख सकते हैं। आपको इसको दो दिन के लिए या एक दिन के लिए धूप में ज़रूर रखना है, जिससे कि ये बहुत अच्छे से अचार गल जाना है और गल जाएगा तो ये अच्छे से बन भी जाएगा। एक से दो दिन लगेंगे इस अचार को बनने में, ज़्यादा समय नहीं लगेगा, सिर्फ़ मसालों को अच्छे से फूलना है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आज की ये रेसिपी आपको मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा और ये भी बताइएगा कि नेक्स्ट अचार आपको कौन सा पसंद आता है, वो भी मैं लेके आऊँगी। जल्द से जल्द आपके लिए कुछ नई नई यूनिक सी रेसिपीज़ मैं आपके लिए लेके आने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, इसी रेसिपी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।